नमस्कार, इस समय हम मौजूद हैं जनपद सुल्तानपुर में और ये विकास खंड है कूरेभार, ग्राम पंचायत है परसा। और आपको बता दें कि चोरों के हौसले इस कदर बुलंद हैं कि आए दिन किसी न किसी ग्राम पंचायत में जाकर जो ग्राम पंचायत में सचिवालय बनाए गए हैं उनके संसाधनों पर अपने हाथ साफ कर रहे हैं। इसमें मैं आपको बताऊं, तकरीबन आज के एक महीना दस दिन पहले ग्राम पंचायत परसा में चोरों ने इसी ग्राम पंचायत के इसी पंचायत भवन में आकर अपना हाथ साफ किया था और कई संसाधन यहां से उठाकर ले गए। उनके हौसले इस कदर बुलंद हैं कि यहाँ सीसीटीवी कैमरा लगा हुआ है, उसमें उनको कोई पहचान ना पाए, इस वजह से सीसीटीवी कैमरे की जो रिकॉर्डिंग मशीन होती है उसको भी ले गए, जहां पर आ, सारे डाटाज स्टोर होते हैं। ऐसे हालात में मैं आपको बता दूं कि तकरीबन इस पूरे कूरेभार और जयसिंहपुर के इस क्षेत्र में मुझे लगता है कि पिछले दो तीन महीनों के अंदर पाँच से छः ग्राम पंचायत के सचिवालयों को चोरों ने निशाना बनाया है। ऐसे में अभी किसी भी चोरी का खुलासा भी नहीं हो पाया है। और आप समझिए कि ग्राम पंचायत में किस तरीके से सरकारी कार्यों का संपादन किया जाएगा जब चोर इस कदर ग्राम पंचायत सचिवालय खड़ा भी नहीं हो पाया कायदे से कि निशाना बनाना शुरू कर दिए। अभी तक यहाँ पुलिस के इकबाल पर भी सवाल उठता नजर आ रहा है, क्योंकि पुलिस अभी तक इस पर कुछ भी सफलता नहीं पा सकी है। इसी ग्राम पंचायत के प्रधान जी मौजूद हैं, उनसे बातचीत करेंगे और बाकी बातों को जानने की कोशिश करते हैं। प्रधान जी, क्या नाम है?
शरद निषाद।
आ, सुनने में आया कि आपके भी ग्राम पंचायत के जो पंचायत भवन है उसमें रखे गए संसाधनों पर चोर ने हाथ साफ किया।
जी जी सर जी।
क्या क्या सामान ले गए?
सर इन्वर्टर, बैटरी, कीबोर्ड और सर रिकॉर्डर वाली मशीन सर उठा ले गए बीस बारह दो हज़ार बाईस को।
हम्म, हम्म, हम्म। अच्छा, तो इसके लिए आपने तहरीर दी?
सर तहरीर दी, लेकिन सर अभी तक चोरी का खुलासा नहीं हुआ है।
हम्म।
जी।
तो आप समझ सकते हैं कि अभी तक चोरी का खुलासा नहीं हो पाया है। और ऐसी कई तस्वीर मैं आज आपको दिखाऊंगा, कई तस्वीर दिखाऊंगा जहां पर चोरों ने पंचायत भवनों को कहीं ना कहीं जो है निशाना बनाया, जिसकी वजह से जो भी संसाधन यहां रखे गए थे उन संसाधनों को लेकर फरार हो गए। तो पुलिस अभी क्या कह रही है?
सर कुछ नहीं कह रहे हैं सर, कह रहे हैं देख रहे हैं, जांच जांच कर रहे हैं, लेकिन अभी तक सर कुछ बता नहीं रहे हैं।
कुछ नहीं हो पाया।
कुछ नहीं सर।
तो साहब, अब जो सरकारी व्यवस्थाएं हैं, सरकारी अमले के लोग उसे ही सुरक्षित नहीं कर पा रहे हैं। जब सरकारी संसाधन ही नहीं सुरक्षित रहेंगे तो ऐसे में आम आदमी कैसे सुरक्षित रहेगा? और यहाँ का नज़दीकी थाना क्या है?
जयसिंहपुर।
जयसिंहपुर।
जी।
जयसिंहपुर थाने में दी है तहरीर आपने?
जी सर, दिए थे सर।
और जयसिंहपुर थाने में तहरीर दी गई है, लेकिन परसा गांव में जो सचिवालय में तकरीबन एक महीने दस दिन पहले चोरी हुई थी उसका खुलासा नहीं हो पाया है। और हाल ही में आपको बता दें कि दो चार ग्राम पंचायत ऐसे और हैं जहां भी जाकर मैं तस्वीर दिखाऊंगा, वहां भी चोरों ने ग्राम पंचायत सचिवालय में जाकर अपने हाथ साफ किए हैं। एक बार फिर से मैं मौजूद हूं विकासखंड कूरेभार में और आपको बता दें कि लगातार चोरों के द्वारा ग्राम पंचायत में जो सचिवालय बनाए जा रहे हैं उनको निशाना बनाया जा रहा है। इस संदर्भ में मैं इस समय मौजूद हूँ एक और ग्राम पंचायत में। विशेष बातचीत के लिए, ज़्यादा जानकारी के लिए हम यहाँ के प्रधान प्रतिनिधि हैं, उन्हीं से बातचीत करेंगे। आ, क्या नाम है सर आपका?
सर नाम दिलीप सिंह है। नमस्कार सर, आपका स्वागत है।
जी।
क्या मामला हुआ था, कब चोरी की घटना हुई थी?
सर ये 26 जनवरी को रात की घटना है।
हम्म
सुबह जो है हमारी पंचायत सहायक ने बताया हमें कि भैया ऐसे ऐसे मामला हो गया है, ताला टूटा हुआ है, ज़रा आके देख लीजिए।
हम्म हम्म
तो मैं खुद भी गया, प्रधान जी को लेके गया।
हम्म
जाने के बाद देखा तो वहाँ सारी स्थितियाँ थी कि हमारे यहाँ से सारा कंप्यूटर से संबंधित सारे उपकरण, जिसमें printer, CPU, monitor, finger device, जो कि फिंगर डिवाइस बड़ा इम्पोर्टेंट रहता है सब बनवाने में, सब स्मार्ट कार्ड बनाने में।
हम्म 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 जी जी। हम्म हम्म
उसके बाद जो है इन्वर्टर दो बैटरी थे, लगभग 220 एम्पियर के थे दोनों बैटरियाँ।
हम्म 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 हम्म
एक इन्वर्टर था, सोलर इन्वर्टर था, और जो है कैमरा था, कैमरा का डीवीआर था, दो कैमरा, तीन कैमरा तोड़ के निकाल ले गए, और डीवीआर लेके आए, कैमरे का एक जो मॉनिटर था वो भी ले गए, माउस, मतलब जो भी सारे उपकरण थे इलेक्ट्रॉनिक सारे उपकरण उठा ले गए, उसमें कुछ बचा नहीं वहाँ फ़िलहाल।
हम्म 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 हम्म। तो इस संदर्भ में फिर क्या आपने कोई तहरीर दी?
जी मैं फ़िलहाल कोतवाली गया, कोतवाली में जाकर कोतवाल साहब से मुलाकात की।
हम्म
उनसे कहा मैंने कि ऐसी ऐसी घटनाएं हो रही हैं, चूँकि पीछे कुछ दिन पहले घटना सुनी सुनाई पड़ी थी कि बैथू ग्राम सभा में हुई थी, जो कि कूड़े भरा ब्लॉक में ही लगता है।
हम्म हम्म हम्म
उसके बाद हमारी बात हुई परसा प्रधान से, उनके यहाँ भी यही चोरी हुई।
हम्म हम्म
उसके बाद हमारी ग्राम सभा को निशाना बनाया गया है।
हम्म
ये चोर सर हमें जो लगता है बहुत दूर से नहीं आते हैं, होते कहीं आसपास के हैं, सब निगाह बनाए रखते हैं।
हम्म
इस मामले में थोड़ा सा पुलिस को जो थोड़ी ते, तेज़ी लानी होगी कि आखिर कैसे ये सब मामला जल्दी इनको पकड़ा जाए, जो जो चोरी में पकड़े जा रहे हैं उनको ढूंढा जाए।
हम्म बिल्कुल जी। हम्म बिल्कुल। अच्छा, सबसे बड़ी बात है कि अभी तक खुलासा भी नहीं हो पाया, कई जगह चोरी हुई।
आखिर ऐसे जी सबसे बड़ी बात समस्या यही है कि चोरियां हो रही हैं, उसका कोई रिस्पांस नहीं निकल के आ रहा, कुछ रिजल्ट निकल के आया कि चलिए यहाँ चोरी हुई तो कुछ पकड़े गए, कुछ अपराधी, कुछ चोर थे इनको पकड़ा गया या उनसे तफ्तीश की गई, ऐसे कुछ सुनने में भी नहीं आता है।
हम्म हम्म जी। हाँ बिल्कुल। जी जी। हम्म
अब इस मामले में पुलिस को लेके थोड़ा सा सजग होना होगा, पुलिस को इस बात को लेके कि कैसे ये चोरियां कम होंगी, क्योंकि अब करीब दो से ढाई लाख रुपए का सामान था जो चोरी हुआ, अब उसका भुगतान कहाँ से होगा?
हम्म जी। जी जी। हम्म बिल्कुल। जी जी।
अब समस्या बहुत बहुत बड़ी समस्या है वो, खासकर एक प्रधान के लिए बहुत ज़्यादा समस्या बढ़ गई है।
बिल्कुल समस्या है। बिल्कुल। बिल्कुल। तो आप समझ सकते हैं कि ग्राम पंचायत क्या लगती है?
रामनाथपुर।
रामनाथपुर ग्राम पंचायत में है। इसके पहले की मैंने आपको तस्वीर दिखाई और दूसरी तस्वीर मैं फिर आपको दिखा रहा हूँ। और आपको बता दें कि एक तरफ जहां जो है तकरीबन लाखों के सामान पर चोरों ने हाथ साफ किया, वहीं अब ग्राम पंचायत में जो तमाम काम, जो सरकारी काम होने थे, अब वो तमाम काम काज ठप हो जाएंगे, क्योंकि जो सारे संसाधन थे उनको चोरों ने निशाना बनाया और लेकर फरार हो गए। में बैथूपुर के एक ग्राम पंचायत में चोरी हुई थी, वहाँ भी प्रधान जी से मेरी बातचीत हुई। बगल में यहाँ परसा गांव है, वहाँ भी मेरी बातचीत हुई। अब तीसरी मैं तस्वीर आपको दिखा रहा हूँ।
तो कहीं ना कहीं पुलिस को जो है इस पर सजग होने की बेहद ज़रूरत है। चोरी का खुलासा भी करना पड़ेगा, क्योंकि जब सरकारी व्यवस्थाएं दुरुस्त नहीं रहेंगी, सरकारी व्यवस्थाएं ही सुरक्षित नहीं रहेंगी, तो ऐसे में आम आदमी कहाँ तक सुरक्षित रह पाएगा। चोरों ने लगातार ग्राम पंचायत में बने सचिवालयों पर धावा बोला है और लगातार ग्राम पंचायत सचिवालय में रखे गए सामानों पर चोर हाथ साफ कर रहे हैं। आज मैं तकरीबन आपको चार तस्वीर ऐसी दिखा चुका हूं जो ग्राम पंचायतों में लगातार सचिवालयों में चोरी किए गए। इसके बावजूद भी जयसिंहपुर पुलिस के आ, पुलिस के हाथ अभी भी खाली हैं और एक महीने से चोरी का सिलसिला चल रहा है। इसके पहले भी मैंने कई बार आपको जिक्र किया कि बैथू ग्राम पंचायत जो कूरेभार में लगता है, उसी के बगल सटी हुई ग्राम पंचायत है परसा, वहां भी ग्राम पंचायत में पंचायत भवन को निशाना बनाया। इसके बाद जो है अभी दो तीन दिन पहले जो है रामनाथपुर में निशाना बनाया गया। अब मैं मौजूद हूँ यहाँ सचिवालय है ग्राम पंचायत सराय जेहली का। ये सचिवालय बनाया गया था इसलिए कि इन गांवों में जो लोगों को समस्याएं हो रही थी, बाहर जाकर ब्लॉक का दिन भर इधर उधर का दौड़ भाग करना पड़ता था, वो सारे काम यहीं पर हो जाया करते थे। लेकिन अब जो है चोरों की तांडव की वजह से यहाँ पर जो काम होना था वो नहीं हो सकता, इस वजह से क्योंकि कल या परसों रात में यहाँ जो है चोरों ने निशाना बनाया, इसके अंदर जो भी सामान रखे गए थे उन तमाम सामानों को लेकर भाग गए यहाँ से। तो चौथी तस्वीर मैं आपको दिखा रहा हूँ, यहाँ के प्रधान हैं, उनसे बातचीत करेंगे। सर, क्या नाम है सर आप?
सर जितेंद्र कुमार सिंह।
आपके यहाँ भी ग्राम पंचायत में चोरी हुई?
जी हमारे पंचायत भवन में हुई।
पंचायत भवन में ही हुई? कब हुई थी?
कल वाली रात में।
क्या क्या सामान गायब हुआ?
पूरा टोटल सामान, कंप्यूटर का पूरा सेट, कैमरा और चेयर भी तोड़ी गई, उसको भी ले गए, सारे सामान चले गए।
हम्म हम्म
मेरे पास यहाँ पे कोई सरकारी का, का, काम काज करने के लिए कोई कागज, कोई सामान नहीं।
हम्म। तो अच्छा, जो जब चोरी हुई तो इसके बाद कब सूचना आपको मिल पाई?
मैं सुबह आया तो जो है साढ़े नौ बजे आया तो देखा तो खोला इसको, खोलने के बाद देखा तो पूरा पीछे से खुला हुआ है।
हम्म हम्म हम्म
फिर कई लोग थे, गांव के लोग सब यहाँ बैठे भी थे, आ गए थे सब काम के लिए अपने, तो देखा गया तो सारा चीज़ गुम हुआ।
हम्म हम्म
उसके बाद हम सूचित किए, एक सौ बारह को बुलाए, वो आए।
हम्म हम्म
उसके बाद हम जा कर के जो है चौकी इंचार्ज को बताए, फिर थाने चले गए।
हम्म हम्म हम्म
वहाँ पे जाने के बाद जो है ऑनलाइन वही एप्लीकेशन है वो दिया गया प्रार्थना पत्र।
हम्म वैसे एफ आई आर नहीं दर्ज हुआ?
अभी कोई एफ आई आर दर्ज नहीं ना कोई जो है कोई रिस्पांस मिला नहीं।
हम्म जी, तो अब अब इन लोगों का काम तो नहीं हो पाएगा, काम तो बाधित हो गया पूरा।
पूरा पूरी ग्राम सभा का गरीबों का पूरा काम बाधित।
तो आप समझ सकते हैं कि ग्राम पंचायतों में जो सचिवालय बनाए गए हैं, लगातार चोरों ने इस पर अच्छा एक चीज और, सीसीटीवी कैमरा लगा है, तो सीसीटीवी कैमरा लगा होने की वजह से जो अंदर डिवाइस हो कहाँ है?
वो भी वो नहीं है, वो नहीं है। अगर वही होती तब तो ठीक था।
हम्म डिवाइस भी लेकर गए।
डिवाइस पूरी लेके चले गए हैं सब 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 ए टू जेड।
तो आप समझ सकते हैं साहब, चोर बहुत शातिर हो चुके हैं और जयसिंहपुर पुलिस के हाथ खाली हैं और लगातार महीनों से खाली हैं। सचिवालयों को चोर निशाना बना रहे हैं और अब इन गरीबों के काम नहीं हो पाएंगे। जी जरा दिखा दीजिए कहां से चोरों ने जो है पंचायत भवन में दाखिल हुए थे। कहाँ मैं वो तस्वीर भी आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ और यहाँ से मैं पंचायत भवन के पीछे चल रहा हूँ और वो तस्वीर मैं आपको दिखाऊंगा जहाँ से चोरों ने यहाँ इस भवन में दाखिल हुए और इसके बाद जो है सामानों को उड़ा दिया। ये देख सकते हैं आप किस तरीके से यहाँ जो है ये नौ इंच की दीवार है, इसको भी तोड़ दिया।
नौ इंच की दीवार है जी, पूरा नौ इंच।
तो आप देख सकते हैं, कैमरा पर्सन से गुजारिश करेंगे आप दिखाइए। अच्छा, इसको कब आपने जुड़वाया?
ये तो कल रात, कल शाम को जुड़वाए अंधेरे समय में, जो थोड़ा कागज़ वागज थे, मैंने कहा कर दीजिए, नहीं तो वो भी चला जाएगा।
अच्छा, शाम। हम्म, हम्म। जी चला जाएगा बिल्कुल।
हाँ, चेयर और तोड़ दिए थे सब, तो दो चार बड़ी थी, तो हमने कहा कम से कम बचा रहेगा, नहीं तो क्या भरोसा।
जी जी बिल्कुल। हम्म, हम्म।
जी।
तो आप समझ सकते हैं किस तरीके से जो है यहाँ पर चोरों ने इस नौ इंच की जो दीवार थी पीछे से यहाँ से छेद काटते हुए अंदर से गए और सारे सामान को बाहर निकाल लिया और इसके बाद अब वो रफू चक्कर हो गए। आ, पुलिस के इकबाल पर लगातार सवाल उठेंगे इसलिए क्योंकि अभी तक पुलिस के हाथ खाली हैं। चार तस्वीरें मैं आज आपको दिखाया हूं जो ग्राम पंचायतों में केवल सचिवालयों पर ही चोरों ने धावा बोला है। ऐसे में जब आप समझिए कि जब सरकारी कामकाज पर ही लगातार चोर अटैक करते रहेंगे तो आम आदमी कितना सुरक्षित होगा। आ, इस बाबत मेरी आज आ, पुलिस अधीक्षक जी से बात हुई, सुल्तानपुर के पुलिस अधीक्षक से बात हुई। उन्होंने कहा कि मैं जो है जयसिंहपुर के जो भी संबंधित अधिकारी हैं मैं उनको सूचित कर रहा हूं और त्वरित इस पर एक्शन लिया जाए। फिलहाल अभी तक एक महीने से बैथुपुर में और परसा में जो चोरी हुई थी उसका खुलासा नहीं हो पाया था कि इधर रामनाथपुर में और सराय जेहली में भी ग्राम पंचायत के पंचायत भवन में चोरों ने निशाना बनाया और सभी सामान लेकर रफू चक्कर हो गए। फिलहाल अब इस पर क्या बड़ा एक्शन होगा ये तो आने वाला वक्त बताएगा, लेकिन अभी तक पुलिस के हाथ खाली है, अपने आप में एक बड़ा सवाल है। कैमरे के पीछे सहयोग कर रहे हैं ब्रजेश जी, मैं Alok Dubey, times of UP, Sultanpur.